नमस्कार दोस्तों, मैथमेटिक्स की दुनिया में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपका अपना रविकांत शर्मा, उत्कर्ष के ऑनलाइन चैनल पर तहे दिल से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों सबसे पहले आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत ज़्यादा हार्दिक शुभकामनाएं 12th क्लास में आने के लिए, 12th क्लास में आप लोगों को पहुंचने के लिए। बिल्कुल मैं सबसे पहले प्रार्थना करता हूं कि आप सभी 100 नंबर की प्राप्ति करें, 99 नहीं, एक के पीछे दो जीरो सौ। बिल्कुल आज अपन उसी पर चर्चा आपसे करने वाले हैं कि 100 नंबर कैसे प्राप्त किए जाएं, उसके लिए हमें क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा, क्या-क्या हमारा पाठ्यक्रम रहेगा, वो क्या-क्या रणनीतियां रहेंगी, इन पर अपन चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों अच्छा एक विद्यार्थी और अच्छे एक योद्धा के पास यही चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है, इसकी इंफॉर्मेशन होना बहुत ज़रूरी है कि युद्ध जीतने के लिए कि सामने वाली सेना में मुझे किस किस से लड़ना है, उसके पास क्या-क्या पावर रहने वाली है। तो उसी प्रकार से एक विद्यार्थी को पास सबसे पहले सिलेबस का होना बहुत ज़रूरी है कि क्या-क्या पाठ्यक्रम रहेगा जो 12th क्लास में जिनसे मुझको मिलना है। तो दोस्तों आपके भी यही बेसब्री होगी, तो उसको मैं आपको आज उससे रूबरू कराने वाला हूं क्या-क्या अपना सिलेबस रहेगा। जी हाँ, दो मैथमेटिक्स की बुक रहेंगी अपनी, पार्ट फर्स्ट एवं पार्ट टू, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट। बिल्कुल दो बुकें अपनी रहने वाली हैं, पार्ट फर्स्ट एवं पार्ट सेकंड। उसके बाद जो अपनी ये बुक है जो मैं आपको बता रहा हूं वो एनसीईआरटी, कौन सी? एनसीईआरटी, बिल्कुल पाठ्यक्रम पर आधारित अपनी रहेगी दोस्तों, बिल्कुल इसके द्वारा जारी है। कक्षा 12th पर अपन चर्चा कर रहे हैं, तो यहां से आगे देखते हैं कितनी इकाइयां रहेंगी भाई। इकाइयां अपनी रहने वाली हैं, उनके बारे में अपन चर्चा करेंगे। देखो ये अपनी जो ऊपर वाला दिख रहा है 1 से 6 तक, ये अपने पार्ट फर्स्ट में दे रखा है। बुक कौन सी बुक में है भाई? फर्स्ट पार्ट में है, पार्ट फर्स्ट। और ये जो रहेगा वो पार्ट कौन सा रहेगा? सेकंड पार्ट रहेगा। प्रथम भाग हो गया और ये हो गया इसका द्वितीय भाग हो गया, पार्ट टू। ये अपनी दो बुकें रहेंगी, जिसमें सबसे पहला अपना रहेगा संबंध एवं फलन, दूसरी प्रश्नावली रहेगी प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, तीसरी आव्यूह, चौथी रहेगी अपनी क्या सारणिक, और पांचवी रहेगी सतत एवं अवकलनीयता, और छठवीं प्रश्नावली रहेगी अवकलज के अनुप्रयोग, सातवीं रहेगी समाकलन। समाकलन में ही निश्चित और अनिश्चित दोनों का अध्ययन किया जाएगा। समाकलनों के अनुप्रयोग, अवकल समीकरण और सदिश थ्री डी, एलपीपी, और उसके बाद अगली रहेगी अपनी प्रोबेबिलिटी। ये अपनी प्रश्नावलियों के दोस्तों नाम रहेंगे। तो अब आपको क्या सीखने को मिला कि इस बार कितनी प्रश्नावलियों का अध्ययन करने वाले हैं? 13 प्रश्नावलियों का अपन अध्ययन करने वाले हैं। बिल्कुल कितनी प्रश्नावली पढ़नी है अपने को? 13 प्रश्नावलियां पढ़नी पड़ेंगी 100 नंबर प्राप्त करने के लिए। तो चलिएगा उसके अंदर भी अपने को क्या क्या पढ़ना है उन पर थोड़ा सा डिस्कस आपसे अपन करते हैं। तो सबसे पहले बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक रहेगा दोस्तों, आनंद के साथ क्या रहेगा, संबंध एवं फलन। यहां से संबंध में संबंधों के प्रकार, फलनों के प्रकार अपने को पढ़ने हैं। फलनों का संयोजन, गॉफ फॉग गॉग निकालना, फलनों के प्रकार बिल्कुल, और अपने को द्विचर संक्रिया आधारित बिल्कुल बाइनोमियल ऑपरेटर पर अपन पढ़ेंगे, स्टार संक्रिया पर पढ़ेंगे, आनंद लेंगे दोस्तों, बहुत ही अच्छा टॉपिक रहेगा। दूसरा रहेगा प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। दोस्तों आपने त्रिकोणमितीय फलन 11th क्लास में पढ़ा है, यह है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पर अपन यहां से चर्चा करेंगे और एकदम शानदार मस्तीदार जोरदार टॉपिक दोस्तों रहेगा। आव्यूह मैट्रिक्स, मैट्रिक्स में मैट्रिक्सों के प्रकार, उनके संयोजन, उनके मल्टीप्लिकेशन, उनकी संक्रियाएं और शानदार तरीके से अपन इस पर अध्ययन करने वाले हैं। मैट्रिक्स से ही जुड़ा हुआ अगला टॉपिक रहेगा दोस्तों, जिसका नाम क्या है, सारणिक रहेगा। क्या रहेगा, सारणिक। सारणिक में सारणिक के गुणधर्म आधारित सारणिक का प्रसार करना, बहुत सारा और बहुत ही इंटरेस्टिंग दोस्तों। मैट्रिक्स और सारणिक दोनों एक साथ उठाए जाने वाले वंश हैं। मैं आपको बार-बार बताऊंगा कि कौन-कौन से टॉपिक एक से दूसरे से रिलेटेड हैं और कौन से में हमें 11th का बेसिक पढ़ना पड़ेगा। मैं 11th का बेसिक भी आपको साथ-साथ ही कराऊंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों। चलिएगा उसके बाद आगे अगला टॉपिक आता है सतत एवं अवकलनीयता। यहां से कलन प्रारंभ होता है दोस्तों। क्या होता है, यहां से कैलकुलस प्रारंभ हो जाता है, कलन प्रारंभ हो जाता है। इसमें अपन आराम से मस्ती के साथ पहले सतत अवकलनीयता और उनके फलनों के बारे में अपन चर्चा करेंगे यहां से, और उनके अवकलन भी ज्ञात करना यहीं से सीखेंगे। प्रथम कोटि के और द्वितीय कोटि के अवकलन यहां से अपन पढ़ेंगे दोस्तों। उसके बाद यहां पर एंड में लाग्रांज माध्यमान थ्योरम भी यहां पर दे रखी है, उसको भी अपने को यहां से पढ़ना है। बहुत ही शानदार टॉपिक है दोस्तों, एक बड़ा क्वेश्चन भी यहां से देखने को मिलता है। अवकलनों के अनुप्रयोग यानी कि इसके एप्लीकेशन क्या है, इसको कहां कहां यूज में लिया जा रहा है, परिवर्तन की दर ज्ञात करना, वर्धमान ह्रासमान ज्ञात करना, वर्धमान ह्रासमान अंतराल ज्ञात करना, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, और उसके बाद अगला पढ़ेंगे अपन क्या, यहां से स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करना, उसके बाद यहां से अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना, सन्निकट मान ज्ञात करना, और उसके बाद हम यहां से पढ़ने वाले हैं इसमें क्या, उच्चिष्ट निम्निष्ट उच्चतम निम्नतम। बहुत ही जोरदार मस्त टॉपिक है दोस्तों, आनंद का भाव पैदा हो जाएगा यहां से बिल्कुल। अगला रहेगा अपना समाकलन। समाकलन में अपन समाकलन को दोनों ही टाइप पढ़ने वाले हैं, अनिश्चित समाकलन और निश्चित समाकलन। अनिश्चित में जो भी है अपने सभी रूपों को अपन पढ़ेंगे, प्रतिस्थापन विधि, पूर्ण वर्ग विधि, बहुत ही शानदार तरीके से खंड सह विधि, आंशिक विधि, उनको और बहुत सारे व्यापक रूप के अपन चर्चा करेंगे। और साथ ही अपन कलन निश्चित समाकलन आ गया, ये हो गया निश्चित में, और निश्चित में अपन प्रतिस्थापन करना लिमिट का और उनके लिमिट यानी कि P4, बहुत सारे यहाँ पर गुणधर्मों की चर्चा करेंगे। बहुत ही शानदार जोरदार एकदम टॉपिक रहेगा दोस्तों समाकलन। समाकलन के अनुप्रयोग में अपन क्षेत्रफल, जो वक्र हैं उन वक्रों से घिरे हुए आपस में कितने क्षेत्रफल, उनका क्षेत्रफल क्या निकलेगा, उसका अपन यहां पर अध्ययन करेंगे। बहुत ही अच्छा टॉपिक दोस्तों रहेगा यहां पर। अगला आता है इसके बाद अवकल समीकरण। अवकल समीकरण में अपन अवकल समीकरण को सबसे पहले घात और कोटि पर चर्चा करेंगे। उसके बाद अपन यहाँ पर अवकल समीकरण में कितने प्रकार से उनको हल किया जा सकता है अवकल समीकरणों को, उन पर चर्चा करने वाले हैं। यहाँ से अवकल समीकरण में चरों का पृथक्करण रूप समघातीय, समघातीय बनाना, चरों का पृथक्करण बनाना, रैखिक अवकल समीकरण, रैखिक अवकल समीकरण बनाना जिसको बर्नौली के नाम से भी जाना जाता है, इन सभी पर चर्चा यहां पर करेंगे दोस्तों। बहुत ही आनंद आने वाला है एकदम मस्ती के साथ, और बताऊंगा छह नंबर का प्रश्न कहां से आता है, एकदम आनंद आ जाएगा दोस्तों आपको। अगला अपने को टॉपिक मिलता है सदिश, जिसको वेक्टर कहते हैं, बीजगणित। बिल्कुल बीजगणित का टॉपिक रहेगा सदिश बीजगणित। सदिश बीजगणित में क्या रहेगा, सदिशों के प्रकार, सदिशों का गुणन, क्रॉस प्रोडक्ट, डॉट प्रोडक्ट और बहुत ही शानदार उनका प्रक्षेप ज्ञात करना दोस्तों, आनंद के साथ त्रिभुजों का क्षेत्रफल ज्ञात करना, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना, बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगा, एकदम मस्ती के साथ आनंद आपको दोस्तों आने वाला है एकदम मस्ती के साथ। उसके बाद थ्री रहेगी। थ्री दो भागों में बांटी गई है दोस्तों, एक रेखा और समतल। रेखा के समीकरण, समतल के समीकरण, अंत कौन कौन से में, सदिश रूप में और कार्तीय रूप में, और बिंदु से दूरी और दो रेखाओं के मध्य की दूरी, दो रेखाओं के मध्य के कोण, दो समतलों के मध्य के कोण, रेखा समतल के मध्य के कोण, बहुत सारी चर्चा डिटेल में दोस्तों करने वाले हैं। आनंद का भाव पैदा हो जाएगा। यहां से भी एक बड़ा क्वेश्चन आएगा, वो आपको बताऊंगा कैसा प्रश्न आएगा, कब और कैसा प्रश्न आएगा, इस पर तो अपने को साल भर चर्चा करनी ही करनी है। आज अपन चर्चा ये कर रहे हैं कि अपने को पढ़ना क्या क्या है, इस पर चर्चा आज अपन कर रहे हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, थ्री के बाद अपने को एलपीपी, बिल्कुल जोरदार एकदम लल्लू लाल प्रश्नावली है दोस्तों। यहां से बिल्कुल आराम से अपने को क्या करना पड़ता है, असमिकाओं को सॉल्व करना होता है। मजा आएगा दोस्तों, एकदम मस्ती के साथ रामलली को फंसाएंगे और कैसे रामलली रोएगी और प्रश्न क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा, एकदम मस्ती के साथ, बहुत आसान, एकदम जोरदार। उसके बाद दोस्तों प्रोबेबिलिटी रहेगी। प्रोबेबिलिटी में सह प्रतिबंधित घटनाएं, स्वतंत्र घटनाएं, वेज और अपने को प्रायिकता बंटन, बिल्कुल यादृच्छिक चर, माध्य ज्ञात करना और बहुत शानदार बर्नौली के धमाके अपन पढ़ने वाले हैं। आनंददायक टॉपिक रहेगा दोस्तों, एकदम जोरदार। दोस्तों ये अपने 100 नंबर की प्लानिंग रहेगी। बहुत ही छोटा सिलेबस है, बहुत ही शानदार सिलेबस है। मैं गारंटी के साथ कहता हूं आपके 100 नंबर आएंगे अगर आप डेली क्या करोगे, डेली आपको क्या करना पड़ेगा, क्लास लेनी पड़ेगी। कहां पर, उत्कर्ष ऑनलाइन ऐप पर। अपनी क्लासें कहां मिलने वाली हैं, उत्कर्ष ऑनलाइन ऐप पर मिलेंगी। अब सर उत्कर्ष ऑनलाइन ऐप पर और हमें क्या-क्या मिलने वाला है, उत्कर्ष ऑनलाइन ऐप पर अपने को मिलेगा। जैसे ही दोस्तों मेरा चैप्टर खत्म होगा तो चैप्टर खत्म होते ही आप क्या करोगे, या आपको जैसे ही क्या मिलेगा, हाथों हाथ क्यूज मिलेंगे।
अब आप उन प्रश्नों का जैसे ही सॉल्यूशन करोगे जो कि एमसीक्यू बेसिस पे होंगे, यहीं से कंपटीशन की तैयारी भी आपकी प्रारंभ हो जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उनका वीडियो सॉल्यूशन भी मिलेगा, सॉल्यूशन एंड वीडियो सॉल्यूशन भी मिलेगा क्यूज का दोस्तों। उसके बाद आपको और क्या मिलेगा, जैसे ही मैंने क्लास पढ़ाई तो उसकी पीडीएफ मिलने वाली है, ई नोट्स आपको मिलने वाले हैं। उसके बाद ई नोट्स आपको, संडे टेस्ट आपको मिलने वाला है दोस्तों, मॉडल पेपर सॉल्यूशन आपको मिलने वाला है दोस्तों, बहुत ही शानदार रिवीजन आपको मिलने वाला है दोस्तों। तो बहुत सारे बम्पर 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 धमाके आपको मिलने वाले हैं। आपको कहीं भी किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं आने वाली है दोस्तों। बहुत ही शानदार मस्ती के साथ एक एक शानदार एक एक प्रश्न अपन करने वाले हैं, जोरदार एकदम मस्ती के साथ। दोस्तों 100 नंबर अगर अपने को लेकर के आने हैं ना, तो आप बिल्कुल क्लास पहले दिन से ही प्रारंभ कर दीजिएगा। और मैं तो कहता हूं एकदम क्लास में बैठ जाइएगा, आनंद का भाव दोस्तों पैदा हो जाएगा। तो आपको कैसा लगा, एकदम शानदार तरीके से आप समझ गए होंगे क्या-क्या हमको पढ़ना है एकदम जोरदार तरीके से। तो दोस्तों 100 का मतलब 100 ही होता है और मैथमेटिक्स में 100 आप लेकर के आ सकते हो, ये मेरा आपसे वादा है दोस्तों, वादा है दोस्तों। Thank you sir.